नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आपका POSTOFFICE coaching में। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं, क्योंकि हम पढ़ाई के लिए तो बैठे हैं। और जो ये हमारा syllabus है आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ठीक है। syllabus के अगर हम syllabus देखते रहेंगे तो हमें पता लगता रहेगा कि हम कहाँ पर हैं अभी। ओके, ऑर्गेनाइजेशन हम पढ़ चुके हैं और आई होप आपने ये जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको अच्छी तरह से रिवाइज़ कर लिया है, ठीक है। इसमें एक पोस्टल हिस्ट्री था हमने पढ़ा, एक थी मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। अभी हम आज क्या पढ़ेंगे कि इस ऑर्गेनाइजेशन टॉपिक में से जितने भी पिछले पाँच सालों में जो क्वेश्चंस आए हैं अलग-अलग सर्कल में, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस, दो हज़ार चौबीस, इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो पहले हम 2024 वाले डिस्कस करते हैं, उसके बाद पीछे को चलेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपने पहले तो जो ऑर्गेनाइजे-, ऑर्गेनाइजेशन वाला जो सारा टॉपिक है उसको रिवाइज़ किया हुआ है और उसी के बेसिस पे हम आंसर करेंगे, ठीक है। उसके बाद कोई डाउट है तो बेझिझक आप ऐप में कमेंट कीजिएगा, पूछिएगा, हम वहाँ आपके लिए हमेशा अवेलेबल रहेंगे। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन रहा आपकी स्क्रीन पर 10 करोड़ रुपए के लिए कि पूरे भारत को कितने पोस्टल सर्कल में बांटा गया है। आपके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए 30, ऑप्शन नंबर बी 24, ऑप्शन नंबर सी 23, ऑप्शन नंबर डी 29। आपने आंसर दिया 23, कॉन्ग्रेचुलेशन, आप जीत चुके हैं 1 करोड़ रुपए। चलिए, इतना धीरे करेंगे तो सारा दिन इसी में निकल जाएगा, थोड़ी स्पीड के साथ करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड, जो चंडीगढ़ है वो किस पोस्टल सर्कल के अंडर आता है? पंजाब के अंडर आता है। Question number third, Andhra Pradesh circle का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? विजयवाड़ा में है, ठीक है। Question number four, postal department किसके एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में है? डायरेक्टर जनरल के कंट्रोल में है, ठीक है, इसको आप याद रखना। क्वेश्चन नंबर फाइव, जो इन्वेस्टमेंट बोर्ड है उसका चेयरमैन कौन होता है? उसका चेयरमैन होता है मेंबर पीएलआई, हमने कमेटीज में इसको पढ़ा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्किम जो है, सिक्किम स्टेट, वो कौन से पोस्टल सर्कल के अंदर आता है? तो वो आता है वेस्ट बंगाल के अंदर। Question number seven, department of post में जो भी रूल्स बनते हैं उसको कौन बनाता है? उसको बनाता है डीजी सर, ठीक है, क्योंकि सबसे बड़े ऑफिसर अफसर जो होते हैं यही होते हैं, इसको भी आप याद रख लेना।
Question number eight, apex management body कौन सी है? सबसे ऊंची बॉडी जो डिसीजन लेती है वो है पोस्टल सर्विस बोर्ड, हमने इसके बारे में भी पढ़ा है। क्वेश्चन नंबर नाइन, ये एक करंट अफेयर का क्वेश्चन है, पूरी तरह ऑर्गेनाइजेशन में से नहीं है, फिर भी आपको पता होना चाहिए कि डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने आईआईटी हैदराबाद के साथ मिलकर डिजीपिन नाम की जो नई टेक्नोलॉजी है उसको लाने की कोशिश की है, ठीक है। Question number ten, Rajasthan circle का हेडक्वार्टर कहाँ है? वो है जयपुर में, और साथ में पिन कोड भी पूछा गया है क्वेश्चंस को टफ बनाने के लिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप सभी सर्कल के पिन कोड याद करने बैठ जाओ, इस ऐसा तो वो कुछ भी ऐसा ऊट पटाख पूछ सकते हैं, है ना। Question number eleven, independent India की पहली स्टैम्प कब इशू हुई थी? वो हुई थी 21 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस, हमने पढ़ा है इंडिया फ्लैग वाली, है ना, जिसमें जय हिंद लिखा था। क्वेश्चन नंबर 22, जो दमन एंड दीव यूटी है, दमन एंड दीव, वो किस पोस्टल सर्कल के अंदर आती है? गुजरात के। क्वेश्चन नंबर 13, ये तेरह नंबर क्वेश्चन वैसे तो प्रोडक्ट एंड सर्विसेज का है, यहाँ पर गलती से मुझे लगता है रखा गया है, इसका ऑप्शन नंबर बी है, ठीक है, वैसे याद रख लो। क्वेश्चन नंबर चौदह, डी एन के भी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज का ही है, इसको भी याद रख लो। डी एन के का जो फुल फॉर्म है वो है डाक निर्यात केंद्र, ठीक है, दोनों को याद रखना है आपने, हमें कोई चीज छोड़ना नहीं है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, हरियाणा पोस्टल सर्कल का हेडक्वार्टर कहाँ है? अंबाला कैंट। कई बार सिर्फ अंबाला भी दे देता है, कई बार दो ऑप्शन दे देता है, एक अंबाला अलग से दे देता है और अंबाला कैंट अलग से। हमें अंबाला कैंट ही चेक लगाना है उस केस में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह, आर्मी पोस्टल सर्विस का हेड कौन होता है? डायरेक्टर आर्मी पोस्टल सर्विसेज। इसको भी, इसके भी बदल बदल कर ऑप्शन आते हैं, हम आगे देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो कि पिछले साल में 2024 में, स्पेशली 2023-24 में डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने बहुत ही एक क्रेज़ था एक ट्रेनिंग का कि डाक कर्मयोगी पर हमें सभी को ट्रेनिंग करनी है, उसके बारे में ही करंट से जो क्वेश्चन है, ठीक है, तो उस प्लेटफॉर्म का नाम पूछा है, वो है डाक कर्मयोगी, ठीक है। यहाँ पर पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 18 में कि एपीएस में, एपीएस माने कि आर्मी पोस्टल सर्विस, है ना, इसके सर्कल को और किस नाम से जाना जाता है, वो है बेस सर्कल।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ये भी करंट से क्वेश्चन है क्योंकि ये केरला रीजन से ही रिलेटेड है तो केरला सर्कल में पूछा गया था। इसमें पूछा गया था कि डिपार्टमेंट ने 20 जनवरी 2023 को एक एक्सपेरिमेंट किया जिसमें उन्होंने जो मेल है उसको समुद्र में डिलीवर किया, किसी कश्ती पे डिलीवर किया। तो उस सर्विस को हम क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं sea post. It is a just an experiment, ठीक है। ऐसे रैंडम हमें वैसे याद नहीं करने चाहिए, लेकिन फिर भी क्योंकि क्वेश्चन पूछा गया था तो मैंने आपको बता दिया। अभी हमारे मिनिस्टर्स का नाम पूछा है, union minister of minister of communication, वो है ज्योतिरादित्य सिंधिया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 कि पोस्टल सर्विस बोर्ड का चेयरमैन कौन होता है? वो होता है सेक्रेटरी पोस्ट, ठीक है। इसमें दो ऑप्शन ऐसे भी दे सकता है, एक तो सेक्रेटरी पोस्ट दे सकता है, एक सेक्रेटरी पीएसबी दे सकता है। आपने हमेशा सेक्रेटरी पोस्ट को चेक लगाना है, सेक्रेटरी पीएसबी को चेक नहीं लगाना है, ठीक है। जो हमारे चेयरमैन है उनका नाम पूछा गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में, जिनका नाम है वंदिता कौल, जो चेंज होता रहता है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है, एक मिनट रुकिए, कि अंडमान और निकोबार जो आइलैंड है वो कौन से पोस्टल सर्कल के अंदर आता है? तो वो आता है वेस्ट बंगाल सर्कल के अंदर, ठीक है। हमने इसके बारे में भी पढ़ा हुआ है। नेक्स्ट है कि कौन से अथॉरिटी पोस्टल सर्विस बोर्ड में परमानेंट इनवाइटी होते हैं? वो होते हैं additional secretary and financial adviser to the department of post. इसको भी हम पढ़ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 25, पोस्टल कम्युनिकेशन जो कि आर्मी पोस्ट, आर्म फोर्सेस के लिए बने हैं उसको हम क्या बोलते हैं? जब किस सर्कल के अंदर वो आते हैं? वो आते हैं बेस सर्कल के अंदर, ठीक है। जो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26 कि dash is the latest method introduced by the department of post for payment of a postage. Dynamic Q R, ये करंट का क्वेश्चन है, इसको आप चाहे तो इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन फिर भी आप इसको पढ़ लेना, एक पॉइंट याद रख लेना। क्वेश्चन नंबर 27 कि जो चीफ पोस्ट मास्टर होते हैं वो किसके इंचार्ज होते हैं? वो पोस्टल सर्कल के इंचार्ज होते हैं, है ना। क्वेश्चन नंबर 28 कि पोस्टल सर्विस बोर्ड में कितने मेंबर होते हैं, या फिर उनकी कॉम, अ, उनकी ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है, उसमें कौन-कौन होता है, ये पूछा गया है। उसमें एक चेयरमैन होता है, साथ में छः मेंबर होते हैं, ठीक है। इसको इसी तरह से याद रखना है आपने।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ये क्वेश्चन पंजाब में आया था ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में, जब स्टूडेंट्स ने इनको चैलेंज किया तो इस क्वेश्चन को ना डिलीट कर दिया गया, इसीलिए डिलीट लिखा है, आप देख सकते हैं नीचे। लेकिन इसका भी अगर आपके किसी भी सर्कल में ऐसा क्वेश्चन आ जाता है तो इसका आंसर आप दे सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ इसको आंसर कैसे देना है। जो हमारे नोट्स थे ना, एक मिनट रुकिए, मुझे ओपन कर लेने दीजिए। मैंने आपको नोट्स दिए थे आई थिंक क्लास नंबर चार में, जहाँ तक याद है, हाँ ये वाले। तो क्लास नंबर चार में नोट्स देखेंगे, जहाँ पर आएगा लिस्ट ऑफ, ये वाली list of a C P I O, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप अपने सर्कल पे क्लिक करेंगे, जैसे मैंने पंजाब पे किया हुआ है। अभी क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर मान लीजिए मैंने देखना है कि पटियाले में कौन सी अथॉरिटी है, एस एस पी ओ है या कौन है। यहाँ जाएंगे, यहाँ पर पटियाला देखेंगे, जैसे ये है एक Patiala head post office Patiala, जहाँ पर तो सीनियर पोस्ट मास्टर है। और देखते हैं पटियाला, ये पटियाला डिवीज़न है, यहाँ पर क्या है, सुप्रिटेंडेंट सर है, है ना। तो इस तरह से वैसे तो इसमें बहुत जहाँ सीनियर सुप्रिटेंडेंट लगाया है यही गलत है, तो यही हमारा आंसर होगा। लेकिन अगर आपके सर्कल में भी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसको टैकल कैसे करना है मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अभी ये हमारे 2024 के जो क्वेश्चन है कंप्लीट हो चुके हैं। अभी हम ना 2023 के जो क्वेश्चंस हैं उनको कवर करेंगे। आपका इस क्लास को बा-, इस क्लास के बाद आपका जो कॉन्फिडेंस है वो अलग ही लेवल में चला जाएगा, क्योंकि जो भी क्वेश्चंस आए हैं पिछले सालों में वो आपने देख लिए हैं, है ना। अभी देखते हैं फिर से 2023 के क्वेश्चन हम करने जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है कि राजस्थान सर्कल का हेडक्वार्टर कौन सा है, वो है जयपुर, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कितने पोस्टल सर्कल है इंडिया में, तेईस है। देखिए जो क्वेश्चन कितनी बार रिपीट हुआ है, है ना। तीसरा है कि आर्मी पोस्टल, जो आर्मी POSTOFFICE होते हैं उनका जो हेड होता है वो कौन होता है, वो होता है एडिशनल डायरेक्टर जनरल। इसको भी आप याद रखना, ठीक है। कहीं पर डायरेक्टर दिया रहता है, कहीं पर एडीजी दिया रहता है, आप याद रख लेना। चौथा है कि base circle cater to the postal communication needs of, कि बेस जो सर्कल है वो किन की पोस्टल नीड को पूरा करता है, आर्म फोर्सेस को, ठीक है, आर्मी को, नेवी को, एयरफोर्स को। क्वेश्चन नंबर पाँच, POSTOFFICE कितने तरह के होते हैं। वैसे ये ऑर्गेनाइजेशंस नहीं है, ये नेक्स्ट क्लास है जो है टाइप ऑफ पोस्ट ऑफिसर्स, उसमें हम पढ़ेंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि तीन तरह के होते हैं, head office, sub office, branch office, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर छः कि who is the chairman of a postal service staff welfare board. इसको भी हमने पढ़ा है, जो भी कहाँ पढ़ा था, कहाँ पढ़ा था, हाँ यहाँ पर मैंने आपको बताया था जी, ये बार काउंसलर कमेटी को खोल कर ना यहाँ पर सभी आपको मिल जाएगा जहाँ पर पढ़ा है हमने इसको, ठीक है। इसका कौन होता है, हमारे मिनिस्टर जो होते हैं कम्युनिकेशन, वही इनके चेयरमैन होते हैं, ठीक है। Question number seven, postal service board के सेक्रेटरी कौन होते हैं? अभी यहाँ पर देखिए, पोस्टल सर्विस बोर्ड के सेक्रेटरी पूछा है आपसे, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट, पोस्ट के सेक्रेटरी नहीं पूछा है। इसको भी आपको मैं अच्छी तरह से समझाता हूँ। हम्म, यहाँ पर होगा, ये देखिए, इस लिंक को ओपन करेंगे, ये है हमारा पोस्टल सर्विस बोर्ड जिसमें सभी मेंबर हैं। यहाँ पर देखिए सबसे नीचे है secretary to the postal service board, ये पूछा गया है यहाँ पर हमसे, ठीक है। एक यहाँ पर है ऊपर secretary to the department of post, ये नहीं पूछा गया है, आपने याद रखना है भी कौन सा पूछा गया है। हमसे क्या पूछा गया है कि सेक्रेटरी पोस्टल सर्विस बोर्ड कौन होता है, ठीक है। उनका नाम भी पूछ सकते हैं या वैसे पूछ सकते हैं, जैसे जहाँ पर वैसे ही पूछा है भी कौन होता है, वो डायरेक्टरेट का सबसे सीनियर मेंबर होता है। डायरेक्टरेट मानो कि वो बिल्डिंग जहाँ पर हमारा POSTOFFICE का सारा कामकाज होता है, वहाँ का सबसे सीनियर जो स्टाफ होता है वही जो होता है पोस्टल सर्विस बोर्ड का सेक्रेटरी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ, इसमें गलत क्या है? दिल्ली का, दिल्ली सर्कल का जो हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली है, सही है। उड़ीसा का कटक नहीं भुवनेश्वर है, भुवनेश्वर, ठीक है। तो ये सही है, गलत पूछा गया था यही गलत है, तो यही हमारा आंसर है। नेक्स्ट है कि आर्मी पोस्टल सर्विस का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि दमन एंड दीव जो यूटी है वो किस पोस्टल सर्कल के अंदर आती है? गुजरात के अंदर आती है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो फर्स्ट POSTOFFICE है वो कहाँ पर इस्टेब्लिश किया गया था? यहाँ पर कोलकाता लिखा है, कोलकाता जीपीओ सबसे पहले इस्टेब्लिश किया गया था, लेकिन इन रियलिटी कोलकाता से पहले भी एक 1727 में POSTOFFICE इस्टेब्लिश हुआ था, लेकिन वो कहाँ पर हुआ था उसका जिक्र कहीं भी वेबसाइट पर नहीं है। और इन चारों में से, इन चारों में से कोलकाता ही सबसे पहले हुआ था, तो कोलकाता ही सही आंसर है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कि नॉर्थ ईस्ट पोस्टल सर्कल का हेडक्वार्टर कहाँ है? Shillong. Next question, Laccadive island जो लक्षद्वीप आइलैंड है वो किस पोस्टल सर्कल के अंदर आता है? वो आता है केरला सर्कल।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि पोस्टल सर्कल का जो हेड होता है, इंचार्ज होता है, वो कौन होता है? वो होता है सीपीएमजी, जिसको हम चीफ पोस्ट मास्टर जनरल भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि पोस्टल सर्विस बोर्ड का चेयरमैन कौन होता है? वो होता है सेक्रेटरी। अगर तो सिर्फ सेक्रेटरी दिया है तो यही रहेगा। अगर साथ में मान लो उन्होंने दो ऑप्शन आपको दे दिए, एक दे दिया सेक्रेटरी डीओपी, दूसरा दे दिया सेक्रेटरी पीएसबी, तो आपको पता होना चाहिए कि डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट वाला चेयरमैन होता है, ठीक है, ये नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन कि which department of government of India is having a full fledge wing in the army. Simple सा पूछा गया है कि आर्मी में जैसे हमारा अलग से ही आर्मी पोस्टल सर्विस है, बाकियों का नहीं होता कहीं पर भी, तो यही हमारा आंसर है कि POSTOFFICE ही ऐसा डिपार्टमेंट है जिसका अलग से POSTOFFICE है आर्मी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह कि जो ग्रुप ए ऑफिसर होते हैं पोस्टल सर्विसेज के, जो यूपीएससी क्लियर करते हैं, वो कहाँ पर ट्रेनिंग करते हैं? वो ट्रेनिंग करते हैं Rakanappa, Rafi Ahmed Kidwai national postal academy Ghaziabad, और यही आगे जाकर पीएमजी, सीपीएमजी, डीजी बनते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह, गोवा किस पोस्टल सर्कल के अंदर आता है? महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कि who is a chairman of investment board in the department, ये पहले भी क्वेश्चन आ चुका है, मेंबर पीएलआई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बीस कि फर्स्ट सीबीपीओ कहाँ है? फर्स्ट सीबीपीओ है दिल्ली में, सेकंड सीबीपीओ है कोलकाता में, ठीक है, दो ही सीबीपीओ हैं इंडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन कि जो नागालैंड है वो किस पोस्टल सर्कल के अंदर आता है? वो आता है नॉर्थ ईस्ट पोस्टल सर्कल के अंदर, ठीक है। Next question, army postal service का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वो है न्यू दिल्ली में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें से गलत हमें चूज करना है। हेड ऑफ ए सर्कल कौन होता है? Chief post master general. Head of a division कौन होता है? Superintendent sir. Head of a region कौन होता है? Post master general. Head of a post office कौन होता है? सीनियर पोस्ट मास्टर। ये दोनों ही वेग क्वेश्चन है, आंसर है वैसे तो, क्योंकि रीजन का जो सही है वो है R P M G, regional post master general, ठीक है, ऐसा होना चाहिए था। और जो POSTOFFICE की बात करें, POSTOFFICE भी आगे तीन तरह के होते हैं, हेड ऑफिस, सब ऑफिस और ब्रांच ऑफिस, हेड ऑफिस भी आगे दो तरह के होते हैं, फर्स्ट क्लास, नॉर्मल, है ना। तो इनका सीनियर पोस्ट मास्टर होता है, इनका हेड पोस्ट मास्टर होता है, इनका सब पोस्ट मास्टर होता है, इसका ब्रांच पोस्ट मास्टर होता है, ठीक है। थोड़ा आ, मतलब कि वैसे इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, जो टाइप ऑफ पोस्ट ऑफिस है उसके बारे में वहाँ पढ़ेंगे, इन सभी चीज़ों के बारे में। तो दो जो दोनों क्वेश्चन ये आंसर है ना, दोनों वेग है, फिर भी डी उन्होंने लगाया हुआ है, वो भी ठीक है। नेक्स्ट सही पूछा है कौन सा है। पहला ऑप्शन में हमें बताया गया है कि पूरे इंडिया को तेईस पोस्टल सर्कल में बांटा गया है, पहला ऑप्शन सही है। दूसरा कि पोस्टल सर्विस बोर्ड सबसे ऊंचा बोर्ड है जो डिसीजन लेता है, दोनों सही है, option number C. Question number पच्चीस कि पोस्टल सर्विस बोर्ड में कितने मेंबर्स होते हैं? छः मेंबर होते हैं, ठीक है, छः मेंबर एक चेयरमैन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस कि चंडीगढ़ किस पोस्टल सर्कल के अंदर आता है? पंजाब के अंदर आता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, हरियाणा पोस्टल सर्कल का जो हेडक्वार्टर है कहाँ है? अंबाला, अंबाला कैंट अगर स्पेसिफिक बोलना हो तो। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस कि पोस्टल डिवीज़न का इंचार्ज कौन होता है? तो पोस्टल डिवीज़न का होता है सुप्रिटेंडेंट सर या फिर सीनियर सुप्रिटेंडेंट सर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, हमें इसमें से जो सही स्टेटमेंट है उसका चयन करना है। पहला है कि अरुणाचल प्रदेश का जो स्टेट है उसका पोस्टल हेडक्वार्टर शिलोंग है, पहला सही है। दूसरा सिक्किम जो है वो वेस्ट बंगाल के अंदर आता है, दूसरा सही है। तीसरा हरियाणा सर्कल का जो हेडक्वार्टर है वो चंडीगढ़ है, ये गलत है क्योंकि इसका अंबाला है, हमने अभी देखा है। तो स्टेटमेंट एक और दो सही है, option number B. Next question, इसमें से भी हमने जो सही ऑप्शन है उनका चयन करना है। पहला कि पंजाब का जो हेडक्वार्टर है वो अमृतसर है, यह गलत है क्योंकि पंजाब का हेडक्वार्टर है चंडीगढ़। दूसरा कि गुजरात पोस्टल सर्कल का हेडक्वार्टर सूरत है, ये भी गलत है क्योंकि गुजरात का है अहमदाबाद, ठीक है, तो दोनों ही गलत है, ऑप्शन नंबर बी। इकतीस देखते हैं, ये पहले वाला रिपीट हो गया है, इसको छोड़ देते हैं। तो इस इस तरह से हमने 2023 के जो आ, सभी क्वेश्चन हैं उसको कवर किया है, ठीक है। अभी हम 2022 के कवर करते हैं। पहला क्वेश्चन कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है वो किस पोस्टल सर्कल के अंदर आता है? वेस्ट बंगाल सर्कल के अंदर आता है।
और दूसरा क्वेश्चन कि पहला ऑप्शन ये है कि पूरे इंडिया को तेईस पोस्टल सर्कल में बांटा गया है, ये सही है स्टेटमेंट। दूसरा, पोस्टल सर्विस बोर्ड सबसे ऊंची बॉडी है जो डिसीजन लेती है, ये भी सही है, तो दोनों सही है। तीसरा, इसमें गलत कौन सा है ये पूछा है। छत्तीसगढ़ सर्कल का हेडक्वार्टर रायपुर है, सही है। दिल्ली का न्यू दिल्ली सही है। उड़ीसा का है भुवनेश्वर, पहले भी बात की है, यही गलत है, यही हमारा आंसर है। एपीएस की फुल फॉर्म पूछी गई है, army postal services. Department of post, देखिए अभी यहाँ पर कॉन्ट्राडिक्शन आएगी। यहाँ पूछा गया कि डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट किसके अंदर काम करता है। पहले पूछा गया था डीजी सर, हमने पहले क्वेश्चन किया उसमें एक में आंसर था डायरेक्टर जनरल, अभी उसी में आंसर आ गया मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन। लेकिन ऐसा क्यों? देखिए मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन तो और डिपार्टमेंट के हेड होंगे, नीति आयोग और डिपार्टमेंट है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्रांसपोर्टेशन और डिपार्टमेंट है, तो हमें जो अवेलेबल ऑप्शन है उसमें से which one is more feasible, जो सबसे सही लगता है उसका चयन करना है, ठीक है। तो इसमें बी सबसे सही है तो वह सही है। नेक्स्ट है कि चंडीगढ़ किस पोस्टल सर्कल के अंदर आता है, तो वो आता है पंजाब सर्कल। नेक्स्ट है कि इनमें से जो चार स्टेट दिए हैं कौन सा ऐसा स्टेट है जो नॉर्थ ईस्ट पोस्टल सर्कल के अंदर नहीं आता है, जो नॉर्थ ईस्ट पोस्टल सर्कल के अंदर नहीं आता है, तो वो है असम, क्योंकि असम अलग से सर्कल है, ठीक है। तो next question, postal department is under the administrative control of, यहाँ पर देखिए यहाँ पर डीजी आ गया, यहाँ पर क्योंकि मिनिस्टर का ऑप्शन नहीं दिया है, ओके। और यहाँ पर आपने सेक्रेटरी नहीं चेक लगाना है, क्योंकि सेक्रेटरी का काम होता है मिनिस्टर को असिस्ट करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ कि पोस्टल, जहाँ पोस्टल सर्विस बोर्ड आना चाहिए था, who is the chairman of a postal service board. हमने पहले भी डिस्कस किया है, सेक्रेटरी टू द डीओपी, मैंने आपको बोला था ना साथ में डीओपी भी लिखा हुआ हो सकता है। क्वेश्चन नंबर टेन, कितने पोस्टल सर्कल है? तेईस पोस्टल सर्कल है। क्वेश्चन नंबर इलेवन कि नेशनल पोस्टल डे कब होता है? दस अक्टूबर को होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, गोवा किस पोस्टल सर्कल के अंदर आता है? महाराष्ट्र सर्कल के अंदर आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि जो एपीएस है हमारा, आर्मी पोस्टल सर्विस, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका है new Delhi, option number C.
Next question, post office कितने तरह के होते हैं? वैसे हम नेक्स्ट पढ़ेंगे जी टाइप ऑफ पोस्ट ऑफिस में इसको पढ़ेंगे, लेकिन जैसा मैंने पहले बताया head office, sub office, branch office, तीन तरह के होते हैं, ठीक है। चीफ पोस्ट मास्टर किन के इंचार्ज होते हैं? पूरे पोस्टल सर्कल के इंचार्ज होते हैं, option number A. Postal division का हेड कौन होता है? सुप्रिटेंडेंट सर होते हैं, option number A. North east postal circle का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? शिलोंग में है, ऑप्शन नंबर ए। जो गाजियाबाद में ट्रेनिंग सेंटर है उसका नाम क्या है? Rafi Ahmed Kidwai national postal academy, option number A. जे राफ़ी अहमद किदवाई हमारे पहले मिनिस्टर थे, मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन, ठीक है, उनके नाम पर जो पोस्टल एकेडमी है। What is the pin code of the second C B P O? Nine triple zero double nine, जो कहाँ पर है? कोलकाता, ठीक है। पहले का पिन कोड क्या है? Nine triple zero five six, जो कहाँ पर है? New Delhi. Parcel director directorate को कौन हेड करता है? Chief general manager. थोड़ा सा ये थोड़ा सा आउट ऑफ syllabus क्वेश्चन है, इसको आप इसी तरह से याद रखना, ठीक है। और आंध्र प्रदेश सर्कल का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? विजयवाड़ा। वर्ल्ड पोस्ट डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? 9 अक्टूबर, ठीक है, इसको भी आप याद रख लेना, ये जीके वाले क्वेश्चन है। Next question, a sub division is head by sub division inspector ASP, ये बात सही है। Postal division head by SP और एसएसपी बिल्कुल सही है, क्योंकि पोस्टल डिवीजन को सुप्रिटेंडेंट सर हेड करते हैं, सब डिवीजन को एएसपी सर या सब डिवीजन इंस्पेक्टर हेड करते हैं। Region is normally headed by PMG, ये भी सही है, कहीं कहीं ना कहीं पर तो सही है ये भी। और sub post office is sub post office is headed by SPM, not a senior post master, ये गलत है, है ना। तो फोर्थ ऑप्शन गलत है, तो पहले तीन सही है, ठीक है। Kerala postal circle consist of, वो केरला और लक्षद्वीप, केरला पोस्टल सर्कल के अंदर केरला स्टेट भी आता है और लक्षद्वीप आइलैंड भी आता है, ठीक है। जो गोवा है, गोवा किस पोस्टल सर्कल के अंदर आता है? महाराष्ट्र के अंदर आता है। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंदर आता है। सिक्किम किस पोस्टल सर्कल का पार्ट है? वेस्ट बंगाल का पार्ट है।
इंडिया में कितने पोस्टल सर्कल है? तेईस हैं। देखिए कितनी बार ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। पिन कोड कब इंडिया में लॉन्च किया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर को लॉन्च किया गया था, ठीक है। पेपर पोस्टेज कब इंट्रोड्यूस की गई थी इंडिया में? अठारह सौ बावन को इंट्रोड्यूस की गई थी। प्रोजेक्ट एरो कब लॉन्च हुआ था? 2008 में लॉन्च हुआ था, ये हमने पोस्टल हिस्ट्री में पढ़ा है। आर्मी पोस्टल सर्विस का हेड कौन होता है? एडिशनल डीजी, जहाँ इसको डीपीएस भी बोल देते हैं, एडिशनल डीजी एपीएस, ठीक है। पीएलआई डायरेक्टोरेट कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है, option number A. Andaman and Nicobar किस पोस्टल सर्कल का पार्ट है? वेस्ट बंगाल सर्कल का पार्ट है। ओडिशा सर्कल का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? भुवनेश्वर है, ठीक है। एपेक्स बॉडी कौन है? मैनेजमेंट बॉडी, वो है पोस्टल सर्विस बोर्ड। वही क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं, आप देख रहे हैं वही क्वेश्चन, ठीक है। पौंडीचेरी किस सर्कल के नीचे आता है? आंध्र प्रदेश के नीचे आता है, यह भी हमने पढ़ा है। Who is the chairman of the postal service board? Secretary to the post, option number B. ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हुआ है। नेक्स्ट है इनकरेक्ट हमें चूज करना है। पहला देखते हैं, the department of post come under the ministry of communication, पहला सही है। दूसरा, इंडिया को तेईस पोस्टल सर्कल में बांटा गया है, दूसरा भी सही है। तीसरा, postal service body apex management body है, ये भी सही है। तो कोई भी गलत नहीं है। Next question, which of the following pair is in, okay okay ठीक है, सर्कल पूछा गया है साथ में हेडक्वार्टर। ओडिशा सर्कल का हेडक्वार्टर है भुवनेश्वर, सही है। दिल्ली का है न्यू दिल्ली, सही है। बिहार का है पटना, दरभंगा नहीं पटना है, ठीक है। तो ये सही हो, ये गलत है तो यही हमारा आंसर है। Pin code of army post office nine से स्टार्ट होता है, जैसे nine triple zero double nine, nine triple zero five six, हम ना हमने देखा था ये कोलकाता वाले का है, ये दिल्ली वाले का है। पौंडीचेरी किस पोस्टल सर्कल के अंदर आती है? आंध्र प्रदेश के अंदर आती है, जो इसमें ऑप्शन नहीं है। ये भी हमें वही देखना है कि गलत कौन सा है। गुजरात का गांधीनगर ये गलत है, छत्तीसगढ़ का रांची ये भी गलत है, हरियाणा का अंबाला ये सही है, कर्नाटका का बेंगलुरु सही है।
तो इसमें जो ऑप्शन नंबर सी है वो सही है कि जो पहला और दूसरा ऑप्शन गलत है, ठीक है। अभी 2020 के रह गए हैं हमारे। क्वेश्चन नंबर एक है कि इंडिया को कितने पोस्टल सर्कल में बांटा गया है? तेईस सर्कल में। देखिए कितनी बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है। दमन एंड दीव किस पोस्टल सर्कल के अंदर आता है? गुजरात का। ये भी क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है। पोस्टल रीजन किसके कंट्रोल में होता है? पोस्ट मास्टर जनरल, ठीक है। इसको भी आप ऐसे ही याद रखना। वैसे जहाँ पर ना रीजनल पोस्ट मास्टर जनरल एक स्पेसिफिक टर्म होती है, लेकिन वो नॉर्मली उसको पोस्ट मास्टर जनरल भी बोल देते हैं। और next at present postal service board में कितने मेंबर है? छः मेंबर है। बहुत बार क्वेश्चन ये भी रिपीट हो चुका है। सिक्किम किस पोस्टल सर्कल के अंदर आता है? वेस्ट बंगाल, ये भी हम पढ़ चुके हैं। The incharge of the R M S division is senior और, और superintendent of the R M S. हाँ, इसको एस आर एम बोला जाता है वैसे, ठीक है। पिन कोड कब इंट्रोड्यूस हुआ था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर, ये भी ठीक है, हम पढ़ चुके हैं इसके बारे में भी। और नेक्स्ट हमने देखना है, ओके, ये भी पहले एक क्वेश्चन आ चुका है, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, इसका मतलब पहले 2020 में आया था, बाद में फिर आया है कि पंजाब का सर्कल अमृतसर है, ये गलत है क्योंकि पंजाब का सर्कल है चंडीगढ़, है ना। और गुजरात का सूरत है, ये भी गलत है क्योंकि सूरत का है अहमदाबाद, ठीक है, तो दोनों ही गलत है। हरियाणा पोस्टल सर्कल का हेडक्वार्टर है, देखिए यहाँ पर देखिए, अगर आपको सिर्फ अंबाला आपने याद किया होता तो आप दोनों में कंफ्यूज हो जाते हैं। यहाँ पर दोनों ऑप्शन दिए हैं तो अंबाला कैंट सही लगाना है, ठीक है। पीएमजी का full form post master general. Rajasthan का headquarter Jaipur. Postal division are under the charge of superintendent sir के अंदर पोस्टल डिवीजन काम करती है। और यनम जो कि पौंडीचेरी का पार्ट है, किस पोस्टल सर्कल के अंदर आता है? आंध्र प्रदेश के अंदर आता है। पोस्टल सर्कल को कौन हेड करता है? Chief post master general head करते हैं। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट कब होंद में आया था? एक अक्टूबर अठारह सौ चौवन। और पोस्टल डिपार्टमेंट किसके एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में काम करता है? डीजी के एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में काम करता है। अंडमान एंड निकोबार किस पोस्टल सर्कल के अंदर आता है? वेस्ट बंगाल सर्कल के अंदर आता है। पोस्टल डिपार्टमेंट फिर से वही पूछा, देखिए यहाँ पर ये कॉन्ट्राडिक्शन है, वैसे यहाँ पर सेक्रेटरी पोस्ट नहीं आना चाहिए, इसको अगर ऐसा आता है तो स्टूडेंट क्या कर सकते हैं? चैलेंज कर सकते हैं, ठीक है। चैलेंज करने पर जहाँ तो वो क्वेश्चन को डिलीट कर दिया जाएगा, जहाँ उसका ग्रेस मार्क्स मिल जाता है, ठीक है। इसका सही ऑप्शन ये भी नहीं आना चाहिए था वैसे तो।
इसका सही कोई ये भी नहीं है। तो अगर इन सभी में से देखा जाए, ये भी तो बात है ना, सुप्रिटेंडेंट सारा अभी डिपार्टमेंट एक सुप्रिटेंडेंट के नीचे तो आता नहीं है, ना ही एक पोस्ट मास्टर के नीचे आता है, ना ही एक पोस्ट मास्टर जनरल के नीचे आता है। तो सेक्रेटरी जहाँ पर सबसे फिजिबल ऑप्शन तो बन जाता है, लेकिन पूरी तरह से सही नहीं है, लेकिन फिर भी फिजिबिलिटी के हिसाब से जो सही है। वैसे इसमें डीजी आना चाहिए था, ठीक है। यूपीयू का हेडक्वार्टर कहाँ है? वो है बरना में। वैसे ये आउट ऑफ syllabus क्वेश्चन है, लेकिन आप इसको इसी तरह से याद रखना, ठीक है। वेस्ट बंगाल सर्कल के अंदर कौन कौन सी यूटी और स्टेट्स आते हैं? वेस्ट बंगाल के अंदर तीन चीज़ें आती हैं, एक तो आता है सिक्किम, एक खुद वेस्ट बंगाल आता है, और एक आता है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, ठीक है। Question number twenty one, e post office का यूआरएल क्या है? वैसे ये प्रोडक्ट एंड सर्विसेज में हम पढ़ेंगे, उसका है e post office dot G O V dot I N. कितने पी ओ पी एस के हैं ये भी हम आ, उसमें पढ़ेंगे प्रोडक्ट एंड सर्विसेज में, वो है 424। कितने फिलैटलिक ब्यूरो है तेलंगाना में? एक है। इसको आप इसी तरह से याद रख लेना, ये एक जीके का क्वेश्चन है। तेलंगाना पोस्टल सर्कल कब बना था? 1 जुलाई 2016 को बना था, ठीक है। देखिए ये तेलंगाना में ही पूछे गए हैं, स्पेसिफिक है, अगर बाकी सर्कल वाले इसको याद रखना भी चाहे तो रख सकते हैं। आर्मी पोस्टल सर्विस का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है, ठीक है। तो इस तरह से हमने पूरे 2020, 21, 22, 23 और 24 पाँच साल के जो क्वेश्चंस हैं जो ऑर्गेनाइजेशन से आए हैं वो कवर कर लिए हैं, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं कि जो हमने पढ़ा है उसमें से ही क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, ठीक है। और इसी तरह से हमने आगे पढ़ते रहना है। अभी हमने, मैंने आपको जैसे ऑर्गेनाइजेशन करवा दिया है, ठीक है, इसके पीडीएफ भी आपको मिल गए होंगे। उसके बाद मैंने अभी जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है इस टॉपिक से रिलेटेड वो भी करवा दिए हैं। अब आपको एक मॉक और मिलेगा जो आपको अटेम्प्ट करना होगा। मॉक के बाद अगर आपके मॉक में अच्छे नंबर आ रहे हैं तो आप अगले टॉपिक पर मूव कर सकते हैं, ठीक है। और इसी तरह से हम स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। तो आज के लिए मैं आपसे विदा चाहता हूँ। अभी के लिए दिल से जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।